नमस्कार आप देख रहें न्यूस्टॉप इंडिया और मैं हूँ आपके साथ सिमनाम देप बढ़ते हैं आज की खास खबरूं की और पलामू में दोस्त की हत्या करने के आरोप में पुलिस ने चार यूवकों को ग्रफतार किया है मामला पांडू थाने का है गत एक जनवरी को इलाके से कुए से कजरू खुर्द के सिवन डिहिक टोला निवासी 24 वर्षिये रितेश विशकर्मा और छोटू विश्वकर्मा का शब बरामत किया गया था यूवक को पहले पत्थर से कूच कर मारा गया था इसके बाद शब कुए में फेक दिया गया था पुलिस ने इस मामले में पीडित परिवार के बयान के अधार पर सोनु सिंग, मोनु सिंग, अंकित सिंग और छोटू कुमार चंदरवंशी को ग्रफतार कर जेल भेज दिया है इस मामले में छे लोगों के खिलाफ एफ आई आड दर्च कराई गई थी कांड के आरोपी बोबी सिंग और गोलू चंदरवंशी अब तक फरार है थाना प्रभारी ने बताया कि तकनी के अनुसंधान के अधार पर सबकी ग्रफतारी हुई है सभी म्रतक के दोस्ते हत्या का कारण प्रेम प्रसंग जाहिर किया गया है हाला कि संभन में ग्रफतार अभियुक्तों ने कोई खुलासा पुलिस के समक्ष नहीं किया है पुलिस मामले का अनुसंधान कर रही है पलामु जिले के पांडू थाना चेतर में गत शनिवार को यूवक का शव कुए में बरामत किया गया था यूवक का शव मिलने से तीन दिन पहले से घर से गायब था परिवार के लोगों की ओर से इस मामले में पुलिस में शिकायत दर्च कराए गई थी लेकिन यूवक के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी थी यूवक का शब मिलने के बाद ग्रामीड वा परिवार वालों ने पुलिस पर जाँच में लापरवाही कारोप लगाया था पुलिस अदिक्छक ने इस मामले में जाँच करा कर कारवाही का भरोसा पीडित परिवार को दिया था फिलाल के लिए इतना ही खबरों का सलसिला लगातार जा रही है आप बने रहे है द्यूस्टो आप इंडिया के साथ नमश्कार